हलो एब्रिवन वेल्कम बैक टू ए ए आउनलाइन सोलूशन आज हम करें क्लास 10 एंसी आटी मैथ इक्सरसाइज 8.1 का कोश्च नमबर 4 ओके तो बहुत आसान सा सवाल दिया हुआ है कि यदि कॉट 15 कॉट बराबर 8 तो सैन एक सेक एक अमान गया तो यहाँ पी देखे एक की र सब्सक्राइब 15 कॉट ए बराबर 8 तो इसको में क्या करूंगा 15 कोई थर भीज़ देंगे ठीक है ना तो यहाँ पी लिखेंगे बेस है आठ अब परपेंडिकुलर केता है पांच 15 मतलब यहां पर मिलिख सकते हैं कि इसलिए बोल सकते हैं कि बी बराबर 8 हो गया पी बराबर 15 होगे तो मुझे क्या निकालना है तो एच बराबर अब एच यहनुकी करने कैसे निकालते हैं तो पी का स्क्वार जोड़ बी के स्क्वार कर देंगे और बी कितना है तो आठ के स्क्वार कर देंगे 15 कितना होता है 225 आठ के स्क्वार कितना होता है 64 होता है अब यहां पर देखें पांच चर नौँ छे दो देख रहा चे दो आठ और 289 अब 289 का वर्गमुल कितना होता है 17 होता है यानि कि एच का एप बोलो सपय का मान क्या होता है सड़ी लंब बटे करने अब देखो लग जैनी कि पी तना अब पंद्रा निच विआ गिस तरह कर दो सतरा हो गया उक्सर हो गया दुसरा क्या वह दो रहां गो कि सेखें सेख का फॉर्मूल का होता है करने बटे अधार है ना है एच बाइब यह आपको फॉर्मूला याद रखना है ठीक है आप यहीं फॉर्मूला ऐसे याद करो कि ठीकर पीपी है इस एक टॉँझ को कॉसेक सिख कोड तो ऐसे फॉर्म याद कना तो यहाँ पर होगा ग्रैक्मने लिखा घ्षबाइब आप एच का वैल्व कितना देवाँ शतरा देया है और बीक वाल्य केटना तो वीडियो करते हैं लास्ट अच्छे लगी वीडियो तो सब्सक्राइब करना चैनल को वीडियो को लाइक करना अपने दोस्तों को शेयर करना ओके बाइ